गया से एक breaking news आ रही है भागपा माववादियों ने गया railway station प्रबंदक को पत्र लिख करके 20 लाख रुपे की रंगदारी मांगी है यह पत्र साधारन डाक के द्वारा बेजा गया है और पत्र के द्वारा उन्होंने रंगदारी की मांग की है उन्होंने धमकी बरे सब्दों में ये लिखा है कि 10 दिनों के अंदर अगर रंगदारी नहीं दी गई तो railway station को उरा दिया जाएगा station प्रबंदक ने जी आर्पी साहित वरी अधिकारियों को इस घटना की जानकारी दे दी है वहीं जी आर्पी पुलिस चानबिन में जुट चुकी है आपको बता दे कि यह पत्र जहारखंड के गिरिडी से पोस्ट किया गया है पटना से बिहार प्लस की रिपोर्ट